थोड़ी सी बातें हमारे साथी अनिल साहब से भी सुने। आइए अखिलेश साहब, आओ थोड़ी देर के लिए बोलो।
अर्चनी वंदनी संत समाज, साहिब जी की आज्ञा हुई है, थोड़ी देर निवेदन प्रस्तुत है। जिस समय मानवता एक अंधश्रद्धा में पड़ी थी, जिस समय ऊंच नीच छुआछूत जाति वर्ण के आधार पर मानवता दम तोड़ रही थी और मानवता शर्मसार हो रही थी, उस समय सदगुरु KABIR का पदार्पण हुआ। सदगुरु KABIR एक ऐसे समय पर आए जो कि आदमी के अंदर एक फिर से जान आ गई और उसे ने मानव मात्र को एक सूत्र में फिरोने का बुगुल फूक दिया। वो कौन सा बुगुल था? सत्य का, प्रेम का, अहिंसा का। सदगुरु KABIR ने ये काम किया। जो काम बड़े बड़े लोग नहीं कर पाए वो सदगुरु KABIR ने किया। सदगुरु KABIR आम लोगों के बीच में रहे हैं। सदगुरु KABIR को सबने स्वीकारा है, किसी धर्म ने, किसी मजहब ने, किसी संप्रदाय ने नहीं छोड़ा। सदगुरु KABIR को सब स्वीकारे, क्योंकि सदगुरु KABIR वो बात कहते थे किसी के कटती नहीं थी बातों से, और सबने सदगुरु KABIR के बातों को स्वीकारा और बड़े प्रेम से स्वीकारा, क्योंकि सदगुरु KABIR साहेब धर्म के नाम पर जितने आडंबर थे उसको तो कहे, उससे लोग टूटे तो, लेकिन बड़े करुणा के साथ भी कहते हैं, दादा भाई बाप के लेखों चरणन हुई है बंदा, अब की पुरिया जो निर्वारे सो जन सदा आनंदा। इतना प्रेम से एक ऐसे मसीहा जिसके साथ हजारों लोग चलते थे, वो कहते हैं दादा कहता हूँ, भाई कहता हूँ, बाप कहता हूँ, चरणों की वंदना करता हूँ। आज हम सदगुरु KABIR के अनुयायी होकर क्या ये करते हैं?
क्या सदगुरु KABIR के अनुयायी होकर ये सत्य के मार्ग पर, प्रेम के मार्ग पर, अहिंसा के मार्ग पर चलते हैं? अहिंसा का मतलब मात्र जीव हत्या करना ही अहिंसा नहीं है। हम किसी भी भांति से किसी को चोट पहुंचाते हैं, किसी को दुख करते हैं, ये अहिंसा है। किसी जीव हत्या करते हैं, एक मिनट के अंदर शरीर छूट जाता है, उनका प्राण खत्म। लेकिन हम किसी को शब्दों से चोट देते हैं, क्या ये अहिंसा नहीं है? और सदगुरु KABIR साहब बड़े प्रेम से कहते हैं, जो अब की पुरिया वासनाओं की पुरिया का निबेरा कर देते हैं वो महान हो जाते हैं। और बात कड़वी है, लेकिन सत्य ये है कि यदि हम लोग ये काम नहीं करते हैं तो एक आदमी मंदिर में पूजा करते हैं, एक आदमी मस्जिद में पूजा करते हैं, एक आदमी तीर्थ यात्रा करते हैं, जिसे हम कर्मकांड समझते हैं, और हम यहाँ बैठ करके सत्संग करते हैं, ज्ञान चर्चा करते हैं, और आपस में प्रेम नहीं होता है, स्नेह नहीं होता है, आत्म शांति का काम नहीं करते हैं, तो उससे छोटा नहीं है, उससे बड़े कर्मकांडी है हम। बात कड़वी है लेकिन बहुत सत्य है। यदि हम सिर्फ पाठ और सत्संग करते रह जाते हैं, हमारे अंदर मानवता नहीं आती है, हमारे अंदर सहृदयता नहीं होती है, हमारे अंदर प्रेम नहीं है, करुणा नहीं है। और सदगुरु KABIR ने वही बुगुल फूका था। इसी के कारण सदगुरु KABIR के पीछे पीछे हजारों लोग चले। सदगुरु KABIR को मानने वाले मध्यम वर्ग के लोग रहे हैं, गरीब लोग रहे हैं, लेकिन बुद्ध और महावीर को बड़े बड़े लोग माने हैं। सामान्य लोग नहीं स्वीकार पाए बुद्ध महावीर को, क्योंकि बुद्ध और महावीर एक राजमहल के गीत थे और KABIR आम जनता के बीच में कहने वाले एक गरीब जुलाहे थे। और गरीब जुलाहे की बातें ऐसी होती थी जो कि कोई काट नहीं पाते थे। इसलिए सदगुरु KABIR को सबने स्वीकारा। सदगुरु KABIR की बात इतनी ही स्पष्ट है कि जितना हम प्रेम से जीते हैं, आपस में स्नेह से जीते हैं, और जितनी हम मन शांति का काम करते हैं उतना ही सफलता है। और यदि यह काम नहीं करते हैं तो फिर से कहूंगा कि हम कर्मकांडी हो जाएंगे। फिर ये पाठ, सत्संग, ध्यान सबको जरूरी है, हर व्यक्ति को, लेकिन इसके परिणाम में क्या मिलना चाहिए? इसके परिणाम में प्रेम बढ़ना चाहिए, मानवता अपने अंदर टपकना चाहिए, मिठास होना चाहिए, जीवन में अमृत बढ़ना चाहिए। हमारा मन उतना कटु होता जाता है, इतना कटु होते जाते हैं कि कटु अंदर नहीं बाहर भी छलक पड़ती है हमारी कटुता।
2 साल, 4 साल, 10 साल, 20 साल, 50 साल की साधना करते करते जीवन नहीं बदलता है, अंदर प्रेम नहीं आती है, दया का भाव नहीं उमड़ता है, तो फिर पूजा करना, आराधना करना कोई काम का नहीं रह जाता है। ये बहुत दुख है इस बात का कि यदि हमारे साथ ऐसा नहीं होता है तो, यदि हो रहा है तो वास्तव में हम सदगुरु KABIR के अनुयायी हैं। और यही KABIR की सफलता है कि उन्होंने मनुष्य को मनुष्य की तरह देखे और मनुष्य को ऊपर उठाने का प्रयास किए। और यदि यह काम जो जो करते हैं वह व्यक्ति सफल व्यक्ति होते हैं। बस इतना ही कहकर अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोलिए सदगुरुदेव की जय।